Chapter-3, अपने सत्य की रचना आप स्वयं करते हैं। अभी अधिक समय नहीं हुआ है जब हमारे मित्र जेरी एवं एस्थर का इस उक्ति से परिचय हुआ कि अपने सत्य के रचनाकार आप स्वयं हैं। उन्हें यह जैन रॉबर्ट्स की श्रेष्ठ पुस्तकों में मिला। उनके लिए यह खोज रोमांचक और परेशान कर देने वाली दोनों ही थी, क्योंकि हमारे बहुत से अन्य भौतिक मित्रों की तरह उनकी भी अपने अनुभवों पर रचनात्मक नियंत्रण पाने की इच्छा थी। लेकिन कुछ बुनियादी प्रश्न उन्हें परेशान कर रहे थे। क्या वास्तव में हमारे लिए उस सत्य को चुनना उचित है जिसे हमने स्वयं रचा है? यदि हमारे लिए ऐसा करना उचित है तो फिर हम ऐसा कैसे कर सकेंगे? आपके जीवन का आधार पूर्ण स्वतंत्रता है। आप इस प्राकृतिक ज्ञान के साथ जन्म लेते हैं कि अपने सत्य की रचना आप स्वयं करते हैं, बल्कि आपके भीतर उस ज्ञान की बुनियाद इतनी गहरी है कि जब कोई आपको रचना करने से रोकता है तो आप अपने भीतर तत्काल असहमति की अनुभूति करते हैं। आपको जन्म से ही ज्ञात है कि अपने सत्य के रचनाकार आप स्वयं हैं और अपने भीतर ऐसा करने की इच्छा के प्रबल रीति से कुलबुलाते रहने के बावजूद जब आप अपने समाज में संगठित होना आरंभ करने पर उस तस्वीर को लगभग स्वीकार करने लगते हैं जो दूसरों ने आपके जीवन को लेकर बनाई है, लेकिन फिर भी आपके भीतर आज भी यह ज्ञान जीवित रहता है कि अपने जीवन अनुभवों के निर्माता आप स्वयं हैं। पूर्ण स्वतंत्रता आपके वास्तविक अनुभवों के आधार के रूप में बनी रहती है और अंततः आपके जीवन अनुभवों का निर्माण पूर्णतः और केवल आप पर निर्भर है। आपको यह कभी पसंद नहीं आता कि कोई दूसरा बताए कि आपको क्या करना है। आपको अपने प्रबल आवेगों को रोकना कभी पसंद नहीं आता, लेकिन समय के साथ अपने आसपास रहने वाले उन लोगों के पर्याप्त दबाव के बाद जो इस बात को लेकर सुनिश्चित प्रतीत होते हैं कि उनका मार्ग आपके मार्ग से अधिक वास्तविक है। धीरे धीरे आप अपने जीवन के मार्गदर्शन का संकल्प छोड़ने लगते हैं। आपको यह ज़्यादा आसान लगता है कि आप उनके आपके लिए सबसे बेहतर क्या है के विचार को स्वीकार कर लें, बजाय इसके आप इसे खुद जानने का प्रयास करें। लेकिन इस समाज द्वारा आपको अपने अनुकूल बनाने को स्वीकार करने और खोज के प्रयासों की परेशानी से बचने के प्रयास में आप अनजाने में ही अपने सबसे बुनियादी आधार, रचना करने की अपनी कुल व संपूर्ण स्वतंत्रता को त्याग देते हैं। आपको इस स्वतंत्रता को इतनी आसानी से नहीं छोड़ देना चाहिए, बल्कि वास्तव में आप इसे छोड़ भी नहीं पाते हैं, क्योंकि यह आपके अस्तित्व के सबसे बुनियादी जड़ सूत्र में मौजूद रहती है। फिर भी आपके साथ चलने की मंशा के अपने प्रयास या अपने चुनने के शक्तिशाली आधार को छोड़ने के अलावा कोई चारा न होने की निराशाजनक निवृत्ति होने पर आप अपने प्राकृतिक प्रवाह के भंवर में फंसते हुए अपनी मूल आत्मा के विपरीत चले जाते हैं।
कोई भी दूसरा आपके अनुभवों का निर्माण नहीं कर सकता। यह पुस्तक आपको स्रोत ऊर्जा के साथ पुनः संगठित करने के लिए है। यह आपको स्पष्टता, भलाई और उस शक्ति के प्रति पुनर्जागृत करने के लिए है जो वास्तव में आप में है। इसे लिखने का कारण आपको इस ज्ञान की ओर पुनः लौटने में सहायता करना है कि आप स्वतंत्र हैं और हमेशा से स्वतंत्र रहे हैं तथा आगे भी चुनाव के लिए हमेशा स्वतंत्र रहेंगे। दूसरों का अपनी वास्तविकता रचने का प्रयास करने को स्वीकार करने में कोई संतुष्टि नहीं है, बल्कि किसी दूसरे के लिए आपकी वास्तविकता की रचना करना संभव ही नहीं है। एक बार जब आप अपना तालमेल पुनः उन शाश्वत शक्तियों तथा सार्वभौमिक नियमों और उनके साथ बैठ जाता है जो सचमुच आपका स्रोत हैं, तो आपके लिए ऐसा आनंदपूर्ण सृजन प्रतीक्षा करता होगा जो भौतिक वर्णन से परे होगा, क्योंकि अपने अनुभवों का निर्माण आप स्वयं करते हैं और अपने जीवन के संकल्पपूर्ण मार्गदर्शन में अत्यधिक संतुष्टि है। आप भौतिक स्वरूप में शाश्वत पुरुष हैं। आप शाश्वत पुरुष हैं, जिससे इस विशिष्ट भौतिक जीवन अनुभव को चुनने के बहुत से अद्भुत कारण हैं। पृथ्वी ग्रह की यह समय अंतराल वास्तविकता वह धरातल प्रदान करती है जिसमें आप अपने दृष्टिकोण को विशिष्ट सृजन उद्देश्य पर केंद्रित रख सकते हैं। आप शाश्वत चेतना हैं जो इस शानदार भौतिक शरीर में विशिष्ट केंद्रण और सृजन का रोमांच व आनंद लेने आए हैं। आप जिस भौतिक जीव को मैं के तौर पर संदर्भित करते हैं वह अग्रणी विचारों पर केंद्रित है, जबकि चेतना जो वास्तव में आपका स्रोत है आपके माध्यम से प्रवाहित हो रही है। और अवर्णनीय प्रफुल्लता के इन क्षणों में ऐसा समय भी आएगा जब आप पूरी तरह से खुल जाएंगे और अपने स्रोत को सही मायने में अपने माध्यम से अभिव्यक्त होना स्वीकार कर लेंगे। कभी तो आप अपने अस्तित्व के सच्चे स्वभाव को अपने माध्यम से प्रवाहित होने को पूर्ण रूप से स्वीकार कर लेते हैं और कभी इसे प्रवाहित होने के लिए स्वीकार नहीं करते हैं। इस पुस्तक को लिखने का कारण आपको यह समझने में सहायता देना है कि आप में वह क्षमता है कि आप अपने सच्चे स्वभाव को अपने माध्यम से प्रवाहित होना हमेशा स्वीकार कर सकें। और जब आप अपने स्रोत के साथ अपने पूर्ण संबंधों को बोधपूर्वक स्वीकार करना सीख लेंगे, तब आपको परमानंद का अनुभव होगा। अपने विचारों की दिशा का बोधपूर्ण चयन करने से आप अपनी स्रोत ऊर्जा, ईश्वर और आनंद तथा वे सभी चीज़ें जिसे आप अच्छा मानते हैं के साथ सतत संपर्क में रह सकते हैं। परम कल्याण आपके ब्रह्मांड का आधार है। कल्याण इस ब्रह्मांड का आधार है। कल्याण सभी चीज़ों का आधार है। यह आपको और तथा आप में से प्रवाहित होता है। आपको बस इसे स्वीकार करना होता है। जैसे आपके श्वास में वायु, आपको सिर्फ उसे भरना, रोकना और अपने अस्तित्व में छोड़ देना होता है। यह पुस्तक कल्याणकारी प्रवाह के साथ अपने स्वाभाविक संबंधों को बोधपूर्ण स्वीकार्यता देने के बारे में है। यह आपको याद दिलाती है कि वास्तव में आप कौन हैं, जिससे आप अपने लिए वैसे ही जीवन अनुभव सृजित कर सकें जिनकी इस भौतिक शरीर में आने से पूर्व आपने कल्पना की थी।
और इन शानदार अग्रणी अनुभवों में आप अपनी कल्पनाओं को मुक्त रूप से अंतहीन आनंदपूर्ण व सह रचनात्मक ढंग से अभिव्यक्त कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि कल्याण किस मात्रा में आपकी ओर प्रवाहित हो रहा है? क्या आप जानते हैं कि आपके लिए परिस्थितियों और घटनाओं के कितने आयोजन उपलब्ध हैं? क्या आप जानते हैं कि आप कितना पसंद किए जाते हैं? क्या आप जानते हैं कि इस ग्रह और ब्रह्मांड की रचनाओं को अनुकूलित किया गया है कि आपको पूर्ण अनुभव प्राप्त हो सके? क्या आप जानते हैं कि आप कितने प्रिय हैं, कितने सौभाग्यशाली हैं, कितने पसंद किए जाते हैं और इस रचनात्मक प्रक्रिया का कितना अनिवार्य हिस्सा है? हम आपको बताना चाहते हैं, हम चाहते हैं आप अपने अस्तित्व को, सौभाग्यशाली प्रकृति को समझने लगे। हम चाहते हैं कि आप अपने प्रमाणों को खोज करें, क्योंकि हम इसे आपको यह हर क्षण में दर्शाते हैं जिसे आप इसे देखना स्वीकार करते हैं। प्रेमियों का मिलन, धन, परिपूर्ण अनुभव तथा वे खूबसूरत चीज़ें जो आप देखते हैं, परिस्थितियों और घटनाओं का सिलसिला, अद्भुत सहसृजित अनुभवों के वे सिलसिले जहां आप एक दूसरे के साथ किसी और कारण से नहीं बल्कि केवल इस कारण से जुड़ जाते हैं जिसका आश्चर्यजनक रूप से महत्वपूर्ण कारण परिपूर्णता, संतुष्टि, आपको अच्छा लगना और अपने आप को उस क्षण का आनंद देना है। आपका आगे बढ़ना अपरिहार्य है, ऐसा होना ही चाहिए। आप इसमें कुछ नहीं कर सकते, बस बढ़ते रहते हैं। लेकिन आप यहाँ आगे बढ़ने की खोज हेतु नहीं हैं, आप यहाँ बेहिसाब आनंद का अनुभव लेने के लिए आए हैं और यही आपके यहाँ होने का कारण है।